आज की वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक rechargeable torch है। अब इस टॉर्च के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जिस कस्टमर की ये टॉर्च है उस कस्टमर ने मुझे बताया कि ये टॉर्च उनके हाथ से छुट के नीचे फर्श पे गिर गई थी, जिसके बाद से ये टॉर्च हमारी काम नहीं कर रही है। ये देखिए इसका जो बटन है ये भी काफ़ी टाइट चल रहा है और ये एलईडी भी काम नहीं कर रही है। और इसको जब हम ऐसे हिलाते हैं ना तो ऐसा लगता है कि कोई चीज़ टूट के अलग हो गई है, इसी वजह से शायद ये टॉर्च हमारी काम नहीं कर रही है। तो आज की वीडियो के अंदर इस टॉर्च को कैसे खोलना है, कैसे रिपेयर करना है, सब कुछ मैं इस वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से सारी चीजें समझ में आएगी। तो देखिए फ्रेंड, इस टॉर्च को देखिए हम पीछे से भी खोल सकते हैं, आगे से भी खोल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि इसको हम पीछे से कैसे खोलेंगे। देखिए पीछे से कुछ इस टाइप का ये ढक्कन होता है, जैसे हमारे सऊदीयन टॉर्च होती है ना, सेम वैसा ही इसके अंदर होता है। और इसके अंदर हमारे एक इस टाइप की लिथियम आयन बैटरी डली होती है। कितने एम एच की है ये तो कुछ इसके ऊपर लिखा नहीं है। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ये जो सेल है ये हमारा बारह सौ एम एच का है, ठीक है। इसके वेट से मुझे पता चल रहा है। और उसके बाद देखिए इसको हम यहाँ से भी खोल सकते हैं। ये देखिए यहाँ से हमने खोल लिया। अब यहाँ पे क्या है फ्रेंड कि इसके अंदर ना ये जो आप प्लास्टिक का बॉक्स दे रहे हो कि इसके अंदर ही सारी चीज़ें हमारी फिटिंग होती है। तो हमें क्या करना है, इसको आगे से एक बार खोलना है। इस तरीके से हम आगे से खोलेंगे। ये देखिए मैंने आगे से इसको खोल लिया और यहाँ पे देखिए इसको हम साइड में रखेंगे और ये इसका रिफ्लेक्टर और एलईडी है। हमें क्या करना है इसको देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो चीज़ बज रही थी ना वो ये है। ये देखिए ये दो प्लास्टिक इसके अंदर से निकले हैं। अब ये कहाँ पे लगेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा ध्यान से देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड, ये जो पूरा इसका सर्किट है ना इसको हमें बाहर निकालना है। तो ये बाहर कैसे निकलेगा, तो बाहर निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगी, ये जो वायर है ना इसको हमें यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो हमारी वायर जुड़ी हुई है ना, जोन सी वायर जिस पॉइंट पे जुड़ी हुई है ये आपको ध्यान में रखना है। या तो आप इसकी फोटो खींच के रख लो या फिर जैसे भी आपको ठीक लगे उस हिसाब से आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से हमें वायर को जोड़ना है। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, इन वायर को हटा देना है। तो हटाने के लिए हम क्या करेंगे, आयरन का यूज करेंगे। तो आयरन की मदद से देखिए सबसे पहले हम ग्रीन वाली वायर को हटाएंगे, ये देखिए। उसके बाद ये जो ब्लू वाली वायर है इसको हम हटाएंगे, ये देखिए। और उसके बाद ये रेड वाली, ये इस तरीके से हमने हटा दिया। अब उसके बाद देखिए ये जो सर्किट है इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अब ये बड़े आराम से बाहर निकल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से निकल गया है। अब इसके अंदर देखिए फ्रेंड, इसके अंदर होता क्या है वो एक बार मैं आपको दिखा दूं। इसके अंदर देखिए कुछ भी नहीं होता, सिर्फ हमारा ऐसे सिस्टम बना होता है। ये देखिए यहाँ पे ये जो पीछे की तरफ हमारी चार्जिंग पिन है वो है, इसको हम देख लेते हैं कहीं से टूटी हुई तो नहीं है, कोई वायर तो नहीं निकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारी चीज़ें अपनी जगह पे लगी हुई है, कोई भी वायर हमारी कहीं से नहीं निकली। और ये इसका ऑन ऑफ स्विच है जो कि बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। लेकिन जब हम इसे पहले स्टार्टिंग में चला रहे थे तो ये बटन दबने की आवाज़ नहीं आ रही थी क्योंकि ये दब ही नहीं रहा था। उसका कारण क्या है, उसका कारण ये है कि ये जो दो चीज़ निकली है ना, ये हमारी हट गई थी। कहाँ लगेगी ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये चीज़ें हमने देख ली, यहाँ पे तो कोई टूट फूट है नहीं, तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। अगर आपकी किसी टॉर्च के अंदर बटन वगैरह ख़राब है तो कुछ ऐसे इसके अंदर सिस्टम दिया होता है, आप खोल के इसके अंदर बटन वगैरह रिप्लेस कर सकते हो। मेरा मकसद था आपको ये सारी चीज़ें दिखाना। ये देखिए यहाँ पे हम इसको दोबारा से पैक कर देंगे, ये पैक हो गया। अब यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है, ये जो दो चीज़ है ये कहाँ पे लगी रहती है वो आप समझो। इसकी देखिए ये जो रबड़ है ना, ये जो रबड़ है इसको हम निकालेंगे। देखिए इसको हम निकालेंगे, ये इस तरीके से इसकी रबड़ निकल गई। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो चीज़ है ये हमारी इसके ऊपर रहती है शायद। यहाँ पे देखिए ये कुछ इस तरीके से रहेगी इसके बीचों बीच, ठीक है। और उसके बाद ये वाली जो चीज़ है ये हमारी ऐसे रहेगी। देखिए कुछ ऐसे ये रहेगी। इस तरीके से आपको इसको रबड़ को लगानी है। और अगर आपकी रबड़ ये कट गई है, ठीक है, तो देखिए मैं आपको दिखा दूं, मार्केट में कुछ इस टाइप की रबड़ अलग से भी मिलती है, उसके अंदर कोई भी फंडा नहीं है। देखिए इस तरीके से रबड़ मिलेगी। अब इसके अंदर क्या होता है, इसके साइज अलग-अलग आते हैं, मेरे पास छोटे बड़े साइज के अलग-अलग हैं। ये देखिए ये इस तरीके की रबड़ है। अब इसके अंदर आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर आप इस टॉर्च के लिए ला रहे हो ना, तो इसके अंदर ये ध्यान रखना है कि इस तरीके की रबड़ अंदर की तरफ हमारी होनी चाहिए। देखिए इसके अंदर ऐसी बनावट है, ये देखिए ये चीज़ हमारी लगी रहनी चाहिए। जैसे कि एक बटन ये है, इसके अंदर क्या है कि ये बिल्कुल छोटा सा दे रखा है, ये बिल्कुल छोटा सा दे रखा है, तो ये अलग-अलग टॉर्च के मॉडल के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे इस रबड़ को नहीं, देखिए ऐसी आपको रबड़ लेनी है और साइज आपको देख लेना है, ठीक है। इस तरीके की आपको रबड़ लेनी है मार्केट से, क्योंकि देखिए ये क्या काम करेगी, ये जो चीज़ हमने यहाँ पे बीच में फंसाई है ना, ये इसका काम करती है, ठीक है। ये जो रबड़ इसके अंदर लगी हुई है, तो इसके अंदर अलग से प्लास्टिक की लगाने की जरूरत नहीं है, रबड़ की बनी बनाई मार्केट में आती है। तो आप इस हिसाब से छोटे बड़े साइज का ले सकते हो। तो यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, इस तरीके से देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको फिट करना है और फिट करने के बाद इसको हम यहाँ पे लगा देंगे, बीचों बीच आपको लगा देना है। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से बीचों बीच हमें इसे लगाना है। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ये जो प्लास्टिक है हमारा रबड़ के ऊपर बिल्कुल बढ़िया तरीके से लग गया है। अब उसके बाद देखिए आपको ना इसको टेढ़ा नहीं करना है, ऐसे उल्टा मत करना है, ये नीचे की तरफ ही रहना चाहिए, ठीक है। इसको हम प्यार से रखेंगे और ये जो है इसकी जो तीनों वायर है ना, इसको हम थोड़ा सा घुमा लेंगे इस तरीके से, हमें सीधा कर लेना है, क्योंकि अभी जब इसको हम डालेंगे तो ये अटकना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर बाद में वो जो प्लास्टिक है वो अपनी जगह से हट सकता है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। इसको हम इस तरीके से पकड़ेंगे और ये ध्यान रखना है कि आपको इसे आगे से नहीं डालना, आपको इसे पीछे से डालना है। ये देखिए यहाँ से हमें इसको डालना है। अब यहाँ पे देखिए ये एक मेटल की पत्ती लगी हुई है और यहाँ पे देखिए कट बना हुआ है, तो इसे मैच करते समय आपको इस तरीके से डालना है। ये देखिए जैसे मैं डाल रहा हूँ ऐसे ही आप भी डालें।
और इस तरीके से देखिए हम आगे की तरफ बढ़ाएंगे, डाल देना है। तो देखिए यहाँ पे जो पत्ती है अपनी जगह पे आ गई है और यहाँ से ये वायर भी हमारी निकल गई है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद देखिए यहाँ पे इसे टाइट कर देना है। देखिए इस तरीके से हम टाइट कर देंगे कि हमने इसे टाइट कर दिया है। और उसके बाद देखिए ये जो वायर है इसका कनेक्शन फिर से सेम उसी तरीके से करेंगे। देखिए फिर से हमें उसी तरीके से इसके वायर को जोड़ना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारे पॉइंट है ना, यहाँ पे हम उसी तरीके से वायर को जोड़ेंगे। तो ये देखिए ये जो हमारी वायर है, ब्लू वाली वायर हमारी बीचों बीच थी, तो इसको हम बीचों बीच में लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे। और उसके बाद ये जो ग्रीन वाली वायर है ये हमारी यहाँ पे इस साइड में थी। तरीके से ये रेड वाली वायर को हम यहाँ पे सोल्डिंग कर देते हैं। तो ये देखिए तीनों वायर को मैंने यहाँ पे जोड़ दिया है। जैसे पहले वायर जुड़ी थी सेम उसी तरीके से जोड़ा है। अब उसके बाद हम क्या करते हैं, इसको देखिए यहाँ पे सेम उसी तरीके से पैक करेंगे और यहाँ पे इसके ढक्कन को टाइट करेंगे। ये हमने कर दिया। उसके बाद हमें सेल डालना है, तो सेल का प्लस हमारा आगे की तरफ रहेगा और ये इसके पीछे लग जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने इसको लगाया तो यहाँ पे लाइट हमारी जल चुकी है क्योंकि बटन हमारी दबी हुई थी शायद। और यहाँ पे देखिए बहुत ही तेज़ी से लाइट जल रही है और बटन को हम ऐसे, क्योंकि इसके अंदर दो मोड है, पहले पे ये थोड़ी सी कम जलती है, दूसरे पे तेज होती है, तीसरे पे बंद हो जाती है। अब देखिए बंद हो गई, अब जलाएंगे तो ये जल गई, उसके बाद और रोशनी तेज हो गई, उसके बाद ये बंद हो गई। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।